भोजपुरी सिनेमा के जाने माने अभिनेता और सिंगर अरविंद अकेला उर्फ कल्लू इंडस्ट्री के उन स्टार्स में से एक हैं जिन्होंने कम वक्त में अपनी एक खास जगह बनाई है। कल्लू न सिर्फ अपनी दमदार एक्टिंग बल्कि अपने शानदार गानों के लिए भी जाने जाते हैं। अपने करियर में उन्होंने कई सुपरहिट फिल्में और गाने दिए हैं। वहीं सिंगर कल्लू का गाना नाच रे पत्थर की काफी सुपरहिट रहा है, जिस पर अब तक 21 करोड़ व्यूज है। अरविंद अकेला कल्लू ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने अपने आने वाली फिल्मों से लेकर भोजपुरी इंडस्ट्री को पहचान न मिल पाने पर अपनी बात कही। कल्लू भोजपुरी इंडस्ट्री के वो कलाकार हैं जो बहुत कम उम्र में ही गाना गाना शुरू कर दिए थे और आज भोजपुरी इंडस्ट्री में गायकी से अपनी पहचान बना लिए हैं। कल्लू भोजपुरी इंडस्ट्री के शांत गायक माने जाते हैं, जिनके कई गाने ट्रेंडिंग में जाते हैं, लेकिन कल्लू बाकी कलाकार की तरह आकर कभी इस बात का ढिंढोरा नहीं पीटते हैं कि उनका कौन सा गाना ट्रेंडिंग में चला गया और कौन सा गाना कितना मिलियन व्यूज क्रॉस कर लिया। यही सब खासियत कल्लू को भोजपुरी के बाकी कलाकार से बिल्कुल अलग बनाती है। अरविंद अकेला उर्फ कल्लू जब इंडस्ट्री में एंट्री किए थे तब सिर्फ गाना गाते थे, लेकिन धीरे धीरे कल्लू को अभिनय करने का भी मौका मिला और अब वो गायकी के साथ साथ अभिनय भी करने लगे हैं। और आज सिंगर एक्टर अरविंद अकेला उर्फ कल्लू भोजपुरी में कई फिल्में कर रहे हैं और लगातार उनकी नई नई फिल्में आने वाली है। अरविंद अकेला कल्लू ने खुद अपने इंटरव्यू में बताया कि नए साल यानी 2023 में मैं दर्शकों के लिए अलग-अलग विषयों पर फिल्में लेकर आ रहा हूं। इस साल मेरी कई नई फिल्में रिलीज होंगी, जिसमें से एक है राम और राम। ये फिल्म हिंदुस्तान और पाकिस्तान पर आधारित है। मेरी इस फिल्म की कहानी काफी अलग है। वहीं कल्लू ने इस आने वाली फिल्म की खासियत बताई कि इसमें दिखाया जाएगा कि सभी मुस्लिम बुरे नहीं होते हैं। वहीं दूसरी फिल्म कसमें वादे और शादी मुबारक है, उसके बारे में भी उन्होंने बताया जो इस साल रिलीज होगी। बाकी कल्लू ने भोजपुरी इंडस्ट्री की ग्रोथ और भोजपुरी इंडस्ट्री में फैल रही अश्लीलता पर भी बहुत कुछ कहा, जो हम आपको आगे की वीडियो में विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. Bhojpuri सिंगर अरविंद अकेला उर्फ कल्लू से जब पूछा गया कि भोजपुरी इंडस्ट्री को वो पहचान नहीं मिल पा रही है जो दूसरे इंडस्ट्री को मिलती है, इस पर आपका क्या कहना है, तो अरविंद अकेला कल्लू कहते हैं कि कहा जाता है कि भोजपुरी सुनने वाले और बोलने वाले, भोजपुरी फिल्म देखने वालों की संख्या काफी ज्यादा है, लेकिन जो भोजपुरी डिजर्व करती है उसे वो अभी तक नहीं मिली है। इतना ही नहीं, कल्लू ने इसके पीछे की वजह भी बताई। सिंगर कल्लू ने कहा कि सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि हमारे यहाँ बजट लिमिटेड हो गया है। अगर कभी अच्छी कहानी बनाना चाहते हैं तो भी लोगों के दिमाग में सबसे पहले ये माइंडसेट होता है कि अगर इनकी फिल्म है तो इतना ही बजट होगा, दूसरे की है तो इतना ही होगा, तभी पैसे की रिकवरी होगी। वहीं कल्लू ने दूसरी सबसे बड़ी परेशानी बताई कि हम लोग कितना भी अच्छा काम कर रहे हैं, हम लोगों को सपोर्ट नहीं मिल पाता है। उसके बाद जब सिंगर अरविंद अकेला कल्लू से पूछा गया कि भोजपुरी में बॉलीवुड की तरह कोई ओटीटी प्लेटफॉर्म क्यों नहीं है, इस पर एक्टर ने कहा कि जैसे हिंदी में ओटीटी प्लेटफॉर्म है वैसा अभी प्लेटफॉर्म भोजपुरी में नहीं है, जिस पर हम लोग और अच्छा बिजनेस कर सके। हमारी ही भोजपुरी भाषा को यूज करके फिल्मों में पैसा कमाया जाता है, लेकिन हमें उसका हिस्सा नहीं बनाया जाता है।
आप देख सकते हैं कि खाकी पूरी तरह से भोजपुरी कॉन्सेप्ट पर है। हमारी भाषा को बोलकर बॉलीवुड वाले जो यूपी और बिहार से अच्छा बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को वो प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। वहीं बात करें सिनेमा घरों की, जैसे महाराष्ट्र में नियम है कि एक शो आपको मराठी फिल्म की लगानी ही पड़ेगी। आगे कल्लू ने कहा कि ऐसा कम से कम सारी फिल्में तो नहीं, लेकिन कुछ अच्छी भोजपुरी फिल्मों को भी सिनेमा घरों में जगह मिलनी ही चाहिए। उसके बावजूद जब अरविंद अकेला कल्लू से भोजपुरी में फैल रही अश्लीलता पर भी सवाल किया गया तो कल्लू ने कहा कि अभी जो फिल्में और गाने बन रहे हैं वो एक से बढ़कर एक बन रहे हैं, इनमें आपको अश्लीलता बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगी। आज प्रयागराज जैसी कई बेहतरीन फिल्में बन रही हैं। वो कहते हैं ना कि एक बार जो दाग लग गया है उसे निकल पाने में काफी वक्त लगता है। अगर आप देखें तो भोजपुरी फिल्मों में बिल्कुल भी अश्लीलता नहीं। एल्बम की बात करें तो सभी में नहीं, बल्कि सिर्फ उनमें ही आपको अश्लीलता देखने को मिलेगी जिनको जल्द हिट होना है, चर्चा में आना है। वहीं अरविंद अकेला और कल्लू ने भोजपुरी के उभरते कलाकारों पर तंज भी कसा और कहा कि ऐसे कलाकार अश्लीलता का सहारा लेते हैं और सिर्फ छह महीने में गायब भी हो जाते हैं। वहीं एक दो साल में लोग उनका नाम भी भूल जाते हैं। वायरल क्या होता है आज याद रखा गया, कुछ महीनों बाद लोगों को नाम भी और चेहरा भी याद नहीं रहता है। लेकिन जो अच्छे सिंगर होते हैं वो लंबे समय से इंडस्ट्री में टिके हुए हैं। आगे कल्लू ने कहा कि मेरा सीधा कहना है कि अश्लीलता ज्यादा दिनों तक नहीं टिकती है। बाकी जब सिंगर कल्लू से पूछा गया कि सोशल मीडिया पर आपके गाने आते हैं और ट्रेंडिंग में जाते हैं और आप हल्ला कम करते हैं, मतलब आप काफी शांतिपूर्ण तरीके से एक सुपरस्टार के दर्जे पर जाते हैं, तो इस पर कल्लू कहते हैं कि मैं हमेशा कहता हूं कि मैं ट्रेंडिंग में आऊं या ना आऊं, लेकिन मैं दर्शकों के दिलों में हमेशा ट्रेंड करता हूं। खैर, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।